युवक ने कोतवाली थाने में दिया लिखित आवीदन, अनुबंध के आधार पर किये गए कारे का भुकतान ना करने की शिकायद मध्यप्रदेश के विदिशा की कोतवाली थाना पहुँच कर धरमेंद्र परहार नाम की युवक ने लिखित आवेदन देते हुए शहर के बड़े अनाजवय पारी सत्यप्रकाश अगरवाल के बेटी राहुल अगरवाल पर गंभी रारूप लगाए हैं धर्मेंद्र परहार ने बताया उन्होंने साची रोड इस्तिते के स्थान पर पुराओ का काम कराया था तहस समय से पूर्व ही उन्होंने इस कारे को 70 फीसीदी से जादा पूर्ण कर दिया उस लिहाद से 7,70,000 की राशी राहुल से उन्हें चाहिए शुरू में 1,15,000 ही राहुल दिया रा दिये गए राहुल की ओर से काम भी बंद करा दिया गया ऐसे में राशी मांगे जाने पर धर्मेंद्र को धमकी दी जा रही थी समन्द में कारवाई की मांग को लेकर और अपनी राशी प्राप्त करने को लेकर राहूल ने स्पी के साथ साथ कोतवाली में भी लिखित ग्यापन दिया को साड़े चार पांच लाख रुपए इसके उपरां उनकी नियत खराब हो गई कि यह तो बहुत जल्दी काम कर देगा और यह ज्यादा नहीं दिया गया और खुली धंकी दे रहा है जो बने वो कर लेना है मैंने च्छे लाख सत्र अजार रुपए का बिल दिया है उन्हें और जिसमें से एक लाख पंदरा आजार रुपए में पराप्त कर चुका हूं शे लाख पच्पन अजार रुपए आया रासी मुझे ल आज़ाब में आशवाशन दिया है कि जल्द से जल्द समस्या का शमाधान कराने की पूरी कोसिस करें है खबर भारत वर्ष के लिए विदिशा से भयालाल ठाखड की रेपोर्ट अपने शेहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूल क्योंकि खबर हमारी पैसला चनतंत्र का